paras pathar ek aisa Pathhar है जिसे लोहा छू ले तो वह सोने का हो जाता है। सैकड़ों सालों से आज भी paras pathar की खोज जारी है, लेकिन आज तक कोई भी इसे ढूंढ नहीं पाया। paras pathar एक पहेली है जिसे आज तक कोई भी नहीं जान पाया। अकबर के पास एक बहुत ही खूंखार गद्दावर नाम का हाथी था। उसको काबू में करने के लिए उसके पैरों को लोहे की मोटी मोटी जंजीरों से बांधा जाता था। एक बार जब अकबर ने बुरहानपुर पर आक्रमण किया तब नर्मदा को पार करने के बाद उन्होंने देखा कि उनके हाथी के बंधी हुई जंजीर सोने में बदल गई है। इसके बाद अकबर ने उस paras pathar को खोजने के लिए दिन रात एक कर दिए और अकबर की पूरी फौज ने नर्मदा के उस घाट को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया, लेकिन अकबर को भी वह पत्थर नहीं मिला और ना ही उनका कोई दूसरा हथियार सोने में बदला। करौली जिले के तिमनगढ़ के पास स्थित एक सागर में आज भी वह पत्थर मौजूद है। जब राजा तीमनलाल को एक संत ने paras pathar देते हुए एक भव्य किले के निर्माण की बात कही थी, दुर्ग के निर्माण के बाद राजा ने वह पत्थर एक राजपुरोहित को दे दिया था। दान में साधारण सा पत्थर पाकर राजपुरोहित बहुत अधिक क्रोधित हो गए और उन्होंने वह पत्थर सागर में फेंक दिया।
कुछ लोगों का यह भी मानना है कि भोपाल से 50 किलोमीटर की दूरी पर रायसेन के किले में यह पत्थर मौजूद है। माना जाता है कि इस किले के राजा के पास यह पत्थर मौजूद था। उस पत्थर को पाने के लिए कई राजाओं ने रायसेन किले पर आक्रमण किया था। एक बार जब राजा को लगा कि वह इस युद्ध में हार जाएंगे, तब उन्होंने अपने किले में बने तालाब में उस पत्थर को फेंक दिया था। इसके बाद इस युद्ध में राजा की मृत्यु हो गई थी। राजा की मृत्यु के कुछ समय बाद ही महल वीरान हो गया था और यह paras pathar महल में ही कहीं गुम हो गया। कई राजाओं ने महल को खोदकर इस पत्थर को ढूंढने की कोशिश की थी, परंतु वह सब असफल रहे। कई लोग paras pathar की खोज में रात को इस महल में खुदाई करते हैं। कई लोग जादू टोना का भी सहारा लेते हैं। आसपास के लोगों का मानना है कि कई बार यहां लोग इस पत्थर की तलाश में आए और वह अपना मानसिक संतुलन खो बैठे, क्योंकि paras pathar की सुरक्षा एक जिन्न करता है।